Daily PCS GK के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। तो शुरुआत करेंगे अभ्यास प्रश्न से। हमने आपसे पूछा था, हाल ही में राष्ट्रपति चुनाव की उम्मीदवार बनी dropdi murmu किस राज्य की राज्यपाल रह चुकी हैं? आपके ऑप्शंस थे A Jharkhand, B Telangana, C Andhra Pradesh या फिर डी ओडिशा। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए। दरअसल हाल ही में dropdi murmu को राष्ट्रपति चुनाव का उम्मीदवार घोषित किया गया है। वह झारखंड की पहली महिला और आदिवासी राज्यपाल रह चुकी हैं, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। dropdi murmu ओडिशा राज्य के मयूरभंज जिले की निवासी हैं। dropdi murmu भारत की पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्ट्रपति बन सकती हैं। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और पहला क्वेश्चन देखते हैं। ओडिशा के पुरी में स्थित श्री जगन्नाथ मंदिर के बारे में गलत कथन का चुनाव कीजिए। ए, इस मंदिर की निर्माण अवधि सत्रहवीं शताब्दी के आसपास मानी जाती है। बी, इस मंदिर को यमनिका तीर्थ भी कहा जाता है। सी, इस मंदिर को सफेद पैगोड़ा भी कहा जाता है। डी, इसका निर्माण पूर्वी गंग वंश के राजा अनंतवर्मन गंगदेव द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। दरअसल हाल ही में विश्व प्रसिद्ध जगन्नाथ रथ यात्रा के लिए की जा रही तैयारियों को लेकर श्री जगन्नाथ मंदिर खबरों में है। इस मंदिर का निर्माण बारहवीं शताब्दी में पूर्वी गंग राजवंश के राजा अनंतवर्मन गंगदेव द्वारा किया गया था, इसलिए कथन ये गलत है और ऑप्शन ए सही आंसर होगा। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार पुरी में भगवान जगन्नाथ की उपस्थिति के कारण मृत्यु के देवता यम की शक्ति समाप्त हो जाती है और इसी वजह से इसे यमनिका तीर्थ भी कहा जाता है। इसके अलावा इस मंदिर को सफेद पैगोड़ा भी कहा जाता है। पुरी का जगन्नाथ मंदिर, भुवनेश्वर का लिंगराज मंदिर और कोणार्क के सूर्य मंदिर को ओडिशा के स्वर्ण त्रिभुज के रूप में भी जाना जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन क्षेत्रीय परिषदों के बारे में सत्य है? ए, सभी क्षेत्रीय परिषदें संवैधानिक निकाय हैं। बी, सभी क्षेत्रीय परिषदों की अध्यक्षता भारत के गृह मंत्री द्वारा की जाती है। सी, वर्तमान में भारत में नौ क्षेत्रीय परिषदें कार्यरत हैं। या फिर डी, क्षेत्रीय परिषदों के निर्माण का विचार सबसे पहले भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ तिहत्तर में रखा था। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी। दरअसल क्षेत्रीय परिषदों के निर्माण का विचार सबसे पहले उन्नीस सौ छप्पन में भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत पांच क्षेत्रीय परिषदों की स्थापना की गई थी। अतः सभी क्षेत्रीय परिषदें वैधानिक निकाय हैं।
नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल एक्ट 1972 के तहत स्थापित नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल भारत की छठी क्षेत्रीय परिषद बनी। अतः वर्तमान में इनकी कुल संख्या छह है। सभी क्षेत्रीय परिषदों की अध्यक्षता भारत के गृह मंत्री द्वारा की जाती है। प्रत्येक जोन में शामिल राज्यों के मुख्यमंत्री रोटेशन के आधार पर जोनल काउंसिल के उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं। तो इस तरह इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी। चलिए अगला प्रश्न। कभी-कभी चर्चा में रहने वाला स्थल कोरल त्रिभुज यानी Coral Triangle कहाँ स्थित है? हिंद महासागर में, अटलांटिक महासागर में, प्रशांत महासागर में या फिर उपर्युक्त सभी? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रशांत महासागर। दरअसल हाल ही में वैज्ञानिकों ने अंडमान सागर के भारतीय जल क्षेत्र से पहली बार कोरल की चार नई प्रजातियां खोजी हैं। Coral Triangle पश्चिमी प्रशांत महासागर के लगभग 6 मिलियन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले हुए हैं। इसे सीज ऑफ अमेज़न भी कहा जाता है। ये Indonesia, Malaysia, Papua New Guinea, Philippines, Solomon द्वीप और तिमोर के समुद्री क्षेत्रों में फैला है। इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा देश जी सात समूह का सदस्य देश नहीं है? फ्रांस, इटली, रूस या फिर जापान? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, रूस। दरअसल आगामी 26 से 27 जून को जर्मनी में जी सात समूह के 48वें शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। इस सम्मेलन में भारतीय प्रधानमंत्री भी हिस्सा लेंगे। जी सात दुनिया की सात उन्नत अर्थव्यवस्थाओं का एक अनौपचारिक समूह है। ये एक अंतर सरकारी राजनीतिक मंच है। यूरोपीय संघ सहित Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और अमेरिका जी सात के सदस्य राष्ट्र हैं। रूस जी सात समूह का हिस्सा नहीं है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। One nation one ration card या संक्षिप्त में O N O R C को लागू करने वाला देश का आखिरी राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? A Assam, B Manipur, C Sikkim या फिर डी अरुणाचल प्रदेश। तो इस सवाल का सही जवाब है option A. One nation one ration card संक्षिप्त में ओ एन ओ आर सी कार्यक्रम को सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सफलतापूर्वक लागू किया जा चुका है। दरअसल हाल ही में असम में इसे लागू किया गया। इसी के साथ ही असम देश का छत्तीसवां और अंतिम राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, जहां ओ एन ओ आर सी को लागू किया गया है। इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। ओ एन ओ आर सी को 2019 में शुरू किया गया था। इसके तहत प्रवासी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के लाभार्थी देश में कहीं भी अपनी पसंद के किसी भी उचित मूल्य की दुकान से अपने हिस्से के खाद्यान्न का एक निश्चित कोटा खरीद सकते हैं। अगला प्रश्न।
निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में कभी-कभी समाचारों में एम्बर बॉक्स, ब्लू बॉक्स और ग्रीन बॉक्स शब्द देखने को मिलते हैं? ए डब्ल्यूटीओ मामला, बी सार्क मामला, सी यूएनएफ ट्रिपल सी मामला या फिर डी भारत ईयू एफटीए वार्ता। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए। दरअसल विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ ने उरुग्वे दौर की वार्ता के आधार पर सामान्य रूप से सब्सिडी की पहचान बॉक्स द्वारा की है, जिन्हें ट्रैफिक लाइट के रंग दिए गए हैं, जैसे ग्रीन बॉक्स। इस प्रकार की सब्सिडी को बिना किसी सीमा के प्रदान करने की अनुमति दी जाती है, क्योंकि ये व्यापार को विकृत नहीं करती। एम्बर बॉक्स, इसके अंतर्गत ब्लू और ग्रीन बॉक्स के अलावा वे सभी सब्सिडियां आती हैं जो कृषि उत्पादन एवं व्यापार को विकृत करती हैं, जैसे कि एमएसपी। डब्ल्यूटीओ के कृषि पर समझौते के तहत इसे सीमित करने पर सहमति बनी है। इसके अलावा ब्लू बॉक्स, इसके अंतर्गत किसानों को अपना उत्पादन सीमित करने की जरूरत के आधार पर सब्सिडी दी जाती है। इस पर भी डब्ल्यूटीओ द्वारा कोई सीमा आरोपित नहीं की गई है, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? A Assam, B Manipur, C Nagaland या फिर डी मिजोरम। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी। Keibul lamjao राष्ट्रीय उद्यान भारत के मणिपुर राज्य के बिष्णुपुर जिले में स्थित है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। ये दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान है जो लोकटक झील का हिस्सा है। यहाँ फुमडी नामक फ्लोटिंग बायोमास पाया जाता है, जिस वजह से इसे तैरता हुआ उद्यान कहा जाता है। ये भारत में संगाई ब्रो एंटल रेड हिरण का एकमात्र निवास स्थल है। इसे बोलचाल की भाषा में डांसिंग डियर भी कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में स्थायी बंदोबस्त प्रणाली सबसे पहले लागू की थी? A Thomas Munro, B Alexander Read, C Lord Cornwallis या फिर डी उपर्युक्त सभी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी। दरअसल सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भू राजस्व प्रबंधन के लिए स्थायी बंदोबस्त को लागू किया था, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। शुरू में इस व्यवस्था को 10 सालों के लिए लागू किया गया था, किंतु सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में इसे स्थायी बंदोबस्त के रूप में बदल दिया गया। इस प्रणाली के तहत मध्यस्थों और बिचौलियों को भूमि का स्वामी घोषित कर दिया गया था। इस व्यवस्था में जमींदार अपने क्षेत्रों से भू राजस्व की वसूली का एक बटे ग्यारहवां भाग अपने पास रखता था और शेष यानी दस बटे ग्यारहवां हिस्सा कंपनी के पास जमा कराता था। अगला प्रश्न, हाल ही में किस बीमारी को डब्ल्यू एच एन ने पेंडेमिक घोषित किया है? ए चेचक, B monkey pox, C malaria या फिर डी डेंगू।
तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी। दरअसल कुल अट्ठावन देशों में मंकी पॉक्स के 3417 मामलों की पुष्टि के साथ विश्व स्वास्थ्य नेटवर्क यानी डब्ल्यू एच एन ने मंकी पॉक्स को एक महामारी यानी पेंडेमिक घोषित कर दिया है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। मंकी पॉक्स एक वायरल जूनोटिक बीमारी है जो मंकी पॉक्स वायरस के कारण होती है। ये वायरस ऑर्थोपॉक्स वायरस जीनस का एक सदस्य है। मंकी पॉक्स के लक्षण आमतौर पर चार सप्ताह तक रहते हैं। चेचक उन्मूलन कार्यक्रम के दौरान उपयोग किए जाने वाले टीकों का प्रयोग मंकी पॉक्स बीमारी में भी किया जा सकता है। अब बारी है दसवें और अंतिम प्रश्न की। तो हाल ही में इसरो के GSAT-24 उपग्रह को फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया। ये किस प्रकार की सेवाएं प्रदान करेगा? ए, संचार उपग्रह सेवाएं, बी, कार्टोग्राफिक सेवाएं, सी, नेविगेशन सेवाएं या फिर डी, मौसमी उपग्रह सेवाएं। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए। दरअसल हाल ही में इसरो के एक संचार उपग्रह GSAT-24 को फ्रेंच गुयाना से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। GSAT-24 एक 24 के यू बैंड आधारित संचार उपग्रह है जिसका वजन 4180 किलोग्राम है। ये अखिल भारतीय स्तर पर कवरेज के साथ डायरेक्ट टू होम यानी डीटीएच सेवाओं की आवश्यकता को पूरा करने में सहायक होगा। आइए अब नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से किसके द्वारा भुगतान विजन 2025 यानी Payment Vision 2025 प्रस्तुत किया गया है? ए, नीति आयोग, बी, भारतीय रिजर्व बैंक, सी, वित्त मंत्रालय या फिर डी, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम। तो इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मुलाकात होगी अगले सेशन में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।